खमागणी, मेरा नाम संतोष है, Sleepy Classes में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे japan में रिसेंटली आए earthquake के बारे में, बट उससे इम्पॉर्टेंट हम बात करेंगे कि japan में इतने फ्रीक्वेंटली earthquake क्यों आते हैं और क्योंकि ये एक आइलैंड नेशन है तो यहाँ पे आसपास के ओशियन में जब earthquake आएंगे तो उससे सुनामीज ओरिजिनेट होती हैं, तो ये tsunami को लेके भी काफ़ी प्रोन है। क्या ऐसे रीज़न है? रिसेंटली आपने अभी न्यूज़ में पढ़ा होगा कि new year पे earthquake आया था japan के अंदर, जिनमें से एक मेजर 7.8 मैग्नीट्यूड का आया था, जिसकी वजह से tsunami वार्निंग भी दी गई थी, इसके कोस्टल एरियाज़ को खाली करवा दिया गया था और इसकी वजह से यहाँ पे earthquake के बाद आने वाले after shock, tsunami and landslide को लेके भी काफ़ी नुकसान पहुँचा है। बट ये पहली बार नहीं हुआ है, japan के अंदर earthquake काफ़ी फ्रीक्वेंटली आते हैं। इनफैक्ट अगर आप देखो तो जो वर्ड सिस्मोलॉजी है इसका ओरिजिन ही japan के अंदर हुआ है। यहाँ इतने ज़्यादा earthquake आते थे, जिसे सिस्मोलॉजी, जिसे हम स्टडी ऑफ earthquake बोलते हैं, ये पूरा word, the word tsunami itself come from the Japan, जिसका मतलब होता है हार्बर एंड वेव। तो इतना ज़्यादा ये डिजास्टर प्रोन था। अब अभी जो, इससे पहले जो इसमें earthquake आए हैं, आपको याद होगा मार्च 2011 के अंदर एक ट्रिपल डिजास्टर हुआ था, जिसके अंदर earthquake आया था, earthquake से ओरिजिनेटेड tsunami थी और इस tsunami से इम्पैक्टेड एक न्यूक्लियर मेल्ट डाउन था, जो चेरनोबिल 1986 के बाद हुआ सबसे वर्स्ट, सबसे वर्स्ट न्यूक्लियर डिजास्टर था। तो बट क्या ये पहली बार है? नहीं, इससे पहले भी 1923 के अंदर 7.9 मैग्नीट्यूड का earthquake आया था टोक्यो में, जिसमें एक दस लाख से एक लाख से ज़्यादा लोगों की जान चली गई थी। 16 जनवरी 1995 में 7.3 मैग्नीट्यूड का आया था, जिसमें 6400 पीपल डाइड। 2011 में नाइन, नाइन मैग्नीट्यूड का, जिसके बारे में अभी हमने बात की है, जिसमें 1800 लोगों की जान चली गई थी। और एक न्यूक्लियर डिजास्टर जापानीज वर्कर्स की रेजिलियंस की वजह से वो थोड़ा सा अवर्ट हो गया, otherwise it was a very very big nuclear disaster. But ये सब हो क्यों रहा है? क्योंकि देखो, टेक्टोनिक प्लेट्स के बारे में हम आज बात करेंगे और जो japan है वो बिल्कुल इन मोजाइक ऑफ टेक्टोनिक प्लेट्स पे सिट करता है। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के बारे में आपने डेफिनेटली सुना होगा कि Pacific ring of fire, Pacific ring के चारों तरफ का वो बॉर्डर एरिया है ओशन एंड कॉन्टिनेंट का, जहाँ पे सबसे ज़्यादा वर्ल्ड की 90% तक की earthquake एंड वोल्केनिक एक्टिविटीज़ होती हैं। ये पूरे ग्लोब का सबसे ज़्यादा एक्टिव earthquake वाला एरिया है। क्यों है, इसके बारे में बात करेंगे। और ऐसे में japan जो है वो चार मेजर टेक्टोनिक प्लेट पे बैठा है। ये चार major tectonic plate, Pacific plate, North American plate, Philippine plate and the Eurasian plate, इन चार प्लेट के मोजाइक पे बिल्कुल japan है। और ये प्लेट्स आपस में टकरा रही हैं, ये प्लेट्स आपस में कन्वर्ज कर रही हैं, उसकी वजह से जो हेवियर ओशनिक प्लेट है वो नीचे डाइवर्ट, नीचे सबमर्जेंस में जा रही है। इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे, बट ये जानना ज़रूरी है कि japan earthquake और tsunami से नया नहीं है, यहाँ पे ओरिजिन हुआ था इस वर्ड का और लगभग दुनिया के 18% तक के जो earthquakes हैं वो यहीं पे आते हैं, क्योंकि इसकी सारी जो प्लेट्स हैं वो पूरी की पूरी टेक्टोनिकली एक्टिव हैं। अब देखो ये है japan, ठीक है, और यहाँ पे आप देखोगे कि आपको तीन प्लेट्स दिखाई दे रही हैं। यूरेशियन प्लेट जो ईस्टर्न डायरेक्शन में मूव हो रही है, पैसिफिक प्लेट जो वेस्टर्न डायरेक्शन में मूव हो रही है, and a minor plate Philippine sea plate जो अगेन वेस्टर्न डायरेक्शन में मूव हो रही है। अब ये तीनों प्लेट आपस में टकरा रही हैं। हमने हिमालयस के earthquake के बारे में पढ़ा था, हमने टेक्टोनिक प्लेट के बारे में पढ़ा था, हमने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के बारे में पढ़ा था, और उन सब में एक चीज़ क्या थी कि जब प्लेट्स आपस में टकराएंगी, जब कन्वर्ज होंगी, तो यहाँ पे क्या होगा, एनर्जी का रिलीज होगा, और वो एनर्जी का रिलीज जो है it comes in the way of earthquakes. तो ये japan का पूरा आप, अ, ज्योग्राफिकल, अ, टेक्टोनिकली एक्टिव प्लेट कहाँ पे है वो देख सकते हो। बट उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूं कि हम, अ, सेवेंथ जनवरी को शाम को 5 बजे geography optional की एक वर्कशॉप रख रहे हैं। इसमें Geography को लेके अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चंस हैं, इसका syllabus कैसे कवर करना है, रिवीजन कैसे करना है, स्टैंडर्ड बुक्स कैसे कवर करनी है, PYQ से हेल्प कैसे लेनी है, आंसर राइटिंग स्टार्ट कैसे करनी है, करंट अफेयर को स्टैटिक पोर्शन के अंदर कैसे ऐड करना है, आंसर राइटिंग ऐसे कैसे करना है कि जीएस जैसा आंसर ना लगे, Geography जैसा आंसर लगे, कौन से स्टैंडर्ड बुक्स पढ़नी है, कौन से स्किप करनी है, मॉक कब से चालू करने हैं, कितने टाइम में geography optional का syllabus खत्म हो जाना चाहिए, इन सब के बारे में हम बात करेंगे इस वर्कशॉप के अंदर। बहुत लिमिटेड सीट्स हैं ताकि आप सबसे फेस टू फेस इंटरेक्शन हो सके। 7 जनवरी को 5 बजे। अ, इसका रजिस्ट्रेशन का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ जाके रजिस्टर कर सकते हैं। अच्छा, coming back to the topic, अभी हम एक बार टेक्टोनिक प्लेट्स को देखते हैं। तो यहाँ पे ये हमारी major and minor tectonic plates हैं, ठीक है। मेजर टेक्टोनिक प्लेट्स में हमारी आती है North American plate, Eurasian plate, Pacific plate, South American plate, African plate, Eurasian plate हमने काउंट कर ली थी, एंड our Antarctic plate, ठीक है। इसके बाद में जो हमें दिखाई दे रही है ये सारी की सारी हमारी माइनर प्लेट्स है। फिलिपिनो प्लेट हो गई, जुआन द फुका हो गई, कोको प्लेट हो गई, यहाँ पे करेबियन प्लेट है, यहाँ पे हमारी स्कोटिया प्लेट है, नाज़का प्लेट है, आ, यहाँ पे हमारी ये अरेबियन प्लेट है, ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, ये सारी की सारी माइनर प्लेट्स है। अब ऐसे के अंदर इसी, इसी पोर्शन के अंदर यहाँ पे देखो ये पैसिफिक वाला जो एरिया है, here I want to show you, actually मैं फिगर आउट कर रही हूँ कि मैं आपको कौन से डायरेक्शन से दिखाऊँ। Let me just see this area, I'm going to remove this, this area. I want to you to focus on this area.
ठीक है, ये जो मैंने बॉर्डर बनाया है। अब यहाँ पे देखो नंबर ऑफ प्लेट्स बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ये पैसिफिक प्लेट मेजर प्लेट है, इसके दोनों तरफ Eurasian plate and American plate है, और इसके पास पास में देखो छोटी सी प्लेट्स भी हैं। अब ये जो प्लेट्स है ना, ये कंटिन्यूसली आपस में मूवमेंट कर रही हैं, और ये वाला जो एरिया है ये बनाता है सर्कम पैसिफिक रिंग, या फिर इसे हम रिंग ऑफ फायर बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा वोल्केनिक एक्टिविटीज़ देखने को मिलती है हमें। अब ये जो रिंग ऑफ फायर है ये इस तरीके से बना है कि यहाँ पे अब देखो japan के लोकेशन, japan की location exactly on the ring of fire पे सेट होती है, और इसी की वजह से अगर आप यहाँ पे देखोगे तो japan ट्रेंच भी है। ट्रेंच किसे कहते हैं? जब दो प्लेट्स आपस में टकराती है तो जो ओशनिक प्लेट है, जो कि हेवियर डेंसिटी की प्लेट है, ये कॉन्टिनेंटल प्लेट के जो लाइटर डेंसिटी की प्लेट है इसके नीचे सबडक्शन में जाने लगती है। जब ये सबडक्शन में जाती है तो यहाँ पे एक खाई टाइप बन जाती है, सिंपल भाषा में एक बहुत गहरी खाई टाइप बन जाती है जिसे हम ट्रेंच बोलते हैं। जैसे कि मेरियाना ट्रेंच है, मेरियाना ट्रेंच यहाँ पे 11 किलोमीटर डीप तक है, वो लाइक 11 किलोमीटर ओशन के डीप तक you can go. Similarly यहाँ पे japan ट्रेंच है, क्योंकि यहाँ पे जो हमारी पैसिफिक प्लेट यूरेशियन प्लेट के साथ में टकरा रही है तो हमारी पैसिफिक प्लेट नीचे सबडक्शन में जा रही है और यहाँ पे एक ट्रेंच क्रिएट हो रहा है जिसे हम बोलते हैं japan ट्रेंच, ठीक है। तो ये तो सिंपल हो गया रिंग ऑफ फायर का। अब हम अगर वापस आए japan की टेक्टोनिक प्लेट पोजीशन पे, तो आप क्या देखोगे कि यूरेशियन प्लेट जो है वो 1 सेंटीमीटर पर ईयर के हिसाब से इसके ईस्टर्न डायरेक्शन में मूव कर रही है। पैसिफिक प्लेट 8 सेंटीमीटर पर ईयर की डायरेक्शन से इसके वेस्टर्न साइड की तरफ मूव कर रही है, एंड फिलीपीन जो है वो भी 4 सेंटीमीटर पर ईयर की तरफ से इसके ईस्टर्न साइड में, इसके वेस्टर्न डायरेक्शन की तरफ मूव कर रही है। अब इस सारे मूवमेंट की वजह से ये जो आपको दिख रहा है एक थ्रो, ये वाला area Kuril trench, Japan trench, ये पूरा का पूरा ट्रेंच एरिया वो है जहाँ पे ये ओशनिक प्लेट कॉन्टिनेंटल प्लेट से टकरा के नीचे सबडक्शन में जा रही है इस तरीके से, और यहीं पे ये earthquake एपिसेंटर बनता है जब दो प्लेट्स आपस में टकराती है and at a point the energy releases into the form of the earthquakes. So this is the reason why Japan is so prone to earthquake areas. So, और जब ओशन में earthquake आएगा तो क्या होगा, पूरी की पूरी वेव, पूरा का पूरा जो ओशन का मास है it will move into a way. आप ओशन के अगर बहुत डीप में रहोगे तो आपको tsunami का पता नहीं चलेगा, क्योंकि वहाँ पे बहुत डीप होती है, इसकी वजह से वेव की जो वेव्स होती हैं इसकी वेवलेंथ बहुत बड़ी होती है, इसकी वजह से आपको दिखाई नहीं देती है। वेवलेंथ बड़ी है मतलब इसकी हाइट छोटी हो जाती है, लेकिन जैसे ही ये वेव ओशन के पास में पहुँचती, सॉरी कॉन्टिनेंट के पास में, शोर के पास में पहुँचती है तो क्या होता है, हाइट कम होती जाती है, कॉन्टिनेंटल आता जाता है। हाइट किसके साथ, इसके बॉटम के साथ में इसकी जो डेप्थ है वो कम होती जाती है, और जैसे जैसे डेप्थ कम होती जाएगी इसकी वेवलेंथ कम होती जाएगी और इसकी जो हाइट है वो उतनी ही ज़्यादा होती जाएगी।
बहुत ही simple, lambda is proportional to one by H, बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, ठीक है। उसकी वजह से सुनामीज आती है। 2011 में जो सुनामीज आई थी वो 30 मीटर 50 मीटर तक की हाइट पे आई थी, जिसने पूरा डेविस्टेशन लेके आ गई थी। बट क्योंकि japan को ये पता है कि वो इतना earthquake एंड tsunami है, नेचुरल डिजास्टर के प्रोन है, तो उन्होंने अपना पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर इस तरीके से क्रिएट किया है। उनका पूरा जो डिजास्टर मैनेजमेंट है it is one of the best in the world. आप देखोगे कि अभी उनकी रोड्स, उनके घर सब डिस्ट्रक्शन हो गए, but within six month they will come back to their life, within six month they will come back to their life. So that is it, and uh, do join in our workshop. Please register yourself. Registration link नीचे description box में है. We will have every uh, question, we will have all the discussions regarding the geography optionals, and in general also if you have any questions regarding the UPSC preparations, prelims की कैसे तैयारी करनी है, कब से start करनी है, answer writing कैसे start करना है, we will look into that. So that is it from my side. I'll see you guys in the workshop and in other lectures. Till then, bye. Jai Hind.